चलिए अब देखते हैं कि Statements क्या होता है। तो बेसिकली यूनिट ऑफ कोड को हम Statement बोलते हैं और स्क्रिप्ट क्या होता है, एक सीक्वेंस ऑफ Statements को। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि प्रिंट हेलो लिखा है या मार्क्स में एक लिस्ट है या एवरेज है, तो ये सब आपके एक स्क्रिप्ट बोल सकते हैं इसको हम, या फिर एक सिंगल लाइन को हम Statement बोल सकते हैं। अब ऑपरेशन कौन कौन से हो सकते हैं आपके, प्लस, माइनस, multiplication, division या फिर एक्सपोनेंशियल। और उसके अलावा Python 3 में आपका एक फ्लोर division भी बोलता है जिसको हम integer division भी बोल देते हैं। तो देखेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे आपके ये सब ऑपरेशंस हैं। यहाँ पे बेसिकली मैं आपकी जुपिटर नोटबुक यूज़ कर रहा हूँ, तो जिन लोगों को आइडिया है जुपिटर नोटबुक का वो लोग यूज़ कर सकते हैं, नहीं है तो आप लोग ऐसे ही VS code के अंदर आप लोग रन कर सकते हैं अपना प्रोग्राम को, या फिर आप लोग कोई और भी एडिटर यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपली ऑपरेशंस हैं, तो इसमें प्लस, माइनस, multiplication और एक्सपोनेंशियल मतलब 2 to power 3, तो 2 की पावर 3 यहाँ पे 8 है, तो इसको रन करने के लिए यहाँ से रन कर सकता हूँ मैं। तो ये आपके डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेशंस हो गए। उसके बाद फ्लोर division देख लेते हैं हम। तो फ्लोर division में क्या होता है आपका, तो फ्लोर division में जैसे कि आप लोग यहाँ देख पा रहे हैं, अभी जैसे मैंने लिखा प्रिंट करिए 24 डिवाइड बाय 3, जब हम इसको division करते हैं तो ये ऑटोमेटिकली जो मेरा आंसर आता है वो आता है मेरा डेसिमल के अंदर। तो अगर मेरे को नहीं चाहिए आंसर डेसिमल के अंदर तो मैं क्या करता हूँ, इसको फ्लोर division बोल सकते हैं या फिर integer division बोल सकते हैं। तो यहाँ डबल स्लैश लगेगा मेरा, अब ये मेरा आउटपुट आएगा integer के अंदर। ओके, तो इसको फ्लोर division या फिर integer division बोलते हैं। तो ये चार बेसिकली आपके 4-5 कुछ बेसिक ऑपरेशंस हैं। तो दो एक ऑपरेशन के दोनों तरफ ऑपरेंड होता है, तो इनको बोलेंगे, जैसे यहाँ पे ये 5 मेरा ऑपरेंड है एंड 6 मेरा ऑपरेंड है और प्लस मेरा ऑपरेशन है। सिमिलरली यहाँ पे मेरा 9 और 3 मेरा ऑपरेंड है और माइनस मेरा ऑपरेशन है। चलिए आगे चलते हैं। अब expression क्या होता है, तो expression बेसिकली एक combination of values, variables and operators. तो जहाँ पे आपके बहुत सारी वैल्यूज़ हैं, वेरिएबल्स हैं या Operators हैं, उन सबको कम्बिनेशन को हम expression बोलते हैं। और यहाँ पे जैसे 17 है, x है, x plus 17 है। तो जैसे कि हम लोग यहाँ पे अभी देख रहे थे कमांड प्रॉम्प्ट पे, तो सिमिलरली वही नोटेशन मैंने यहाँ पे यूज़ करी है। 3 एरो के बाद जब भी मैं 3 एरो नोटेशन यूज़ करूँगा तो समझ लीजिएगा कि बेसिकली मैं कमांड प्रॉम्प्ट से मैंने नोटेशन की मैं बात कर रहा हूँ, कमांड प्रॉम्प्ट की बात कर रहा हूँ। तो आप कहीं पर भी जा सकते हैं expression के लिए। जैसे कि यहाँ पे एक एग्जांपल और देखते हैं। तो ये सब आपके यहाँ पे जितने भी लिखे हैं सब एक्सप्रेशंस हैं, ये expression है, these are all called expressions.
चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अब ऑर्डर ऑफ ऑपरेशन, तो जब भी हम ऑपरेशन की बात करते हैं तो एक पर्टिकुलर ऑर्डर होता है। जैसे मैथ्स में भी हमारे पास प्लस माइनस multiplication और division में हम पहले multiplication और division करते हैं, उसके बाद प्लस माइनस करते हैं। Then similarly यहाँ पर भी इसी तरीके से होगा और ऑपरेशन हमेशा लेफ्ट टू राइट चलता है जब भी आपको सेम प्रेसिडेंस मिलेगी, रूल ऑफ प्रेसिडेंस बोला जाता है इसको। तो यहाँ पे सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व करना है, पी मतलब पैरेंथेसिस, ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। उसके बाद हम एक्सपोनेंट को सॉल्व करेंगे, ई मतलब एक्सपोनेंट, जैसे यहाँ a is to power n है। फिर multiplication और division दोनों अगर सेम आए, एक ही सेम जगह आ गए हैं, multiplication और division में हमें कन्फ्लिक्ट हो रहा है कि कौन से को सॉल्व करना है, तो हम लेफ्ट टू राइट चलेंगे। तो जो लेफ्ट पे पहले आएगा उसको हम करेंगे पहले, multiplication आएगा तो multiplication, division आएगा तो हम division पहले करेंगे। उसके बाद addition और subtraction, उसमें भी वही है, दोनों के लिए सेम प्रेसिडेंस है, दोनों जब भी एक साथ आ जाएंगे तो हमें लेफ्ट टू राइट का रूल लगाना पड़ेगा। अब यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स के थ्रू समझ लेते हैं हम। जैसे कि यहाँ पे लिखा है 2 मल्टीप्लाइड बाय 3 माइनस 1, तो बेसिकली पहले ब्रैकेट सॉल्व होगा, जैसे कि हमने पहले ही बताया यहाँ पे पैरेंथेसिस सॉल्व होता है, तो पैरेंथेसिस सॉल्व हो जाएगा तो 3 माइनस 1 is 2, तो 2 इंटू 2 is 4। Okay, ऐसे ही यहाँ पर देखिए नीचे वाले एग्जाम्पल में पहले आपका 1 प्लस 1 सॉल्व होगा, 2 हो जाएगा, फिर ब्रैकेट दूसरा ब्रैकेट सॉल्व होगा आपका 5 माइनस 2 that is 3, then 2 to power 3, क्योंकि बीच में हमारा एक्सपोनेंशियल है तो ये 8 हो जाएगा। इसी तरीके से हम अगर हमें कभी कभी हम क्या कर सकते हैं कि ईजिली रीडेबिलिटी के लिए भी हम ब्रैकेट्स को यूज़ कर लेते हैं। जैसे कि इस केस के अंदर हमने यहाँ पे मिनट्स इंटू 100 then brackets में डाल दिया, then divide by 60, तो इससे क्या हुआ, हमारी रीडेबिलिटी बढ़ गई प्रोग्राम की। उसके बाद नेक्स्ट एग्जांपल पे चलते हैं। तो यहाँ पे देखिए पहले 2 टू पावर 1, पहले ये, क्योंकि हमने देखा था अभी पीछे कि प्लस आएगा और मेरा एक्सपोनेंशियल आएगा, तो मुझे एक्सपोनेंशियल की ऑर्डरिंग पहले है, तो हम यहाँ पे एक्सपोनेंशियल को पहले सॉल्व करेंगे। तो ये क्या हो जाएगा मेरा 2 to power 1 is 1 और then plus 1 that is 3। यहाँ पे 4 रिजल्ट नहीं आएगा, अगर मेरी प्लस पहले होती तो मेरा रिजल्ट 4 आता, लेकिन क्योंकि एक्सपोनेंशियल की ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस हायर है तो मेरे को पहले एक्सपोनेंशियल करना है। सिमिलरली नीचे वाले एग्जाम्पल में देखेंगे हम 3 इंटू 1 एक्सपोनेंशियल 3, तो पहले क्या होगा, पहले एक्सपोनेंशियल का रिजल्ट निकलेगा, तो 1 exponential 3 is 1 and then 3 into 3, तो सॉरी 3 into 1 is 1, 3 into 1 is 3, तो देयरफॉर the output is 3, ना कि 27। अगर यहाँ पे पहले आपकी multiplication होती तो आउटपुट आता 27। नेक्स्ट एग्जाम्पल में चलते हैं, तो 2 इंटू 3 माइनस 1, तो यहाँ पे तो सिंपल है कि पहले multiplication होगी उसके बाद माइनस होगी। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं, तो यहाँ पे 6 प्लस 4 डिवाइड बाई 2, तो यहाँ पे क्या होगा आपका पहले division होगी उसके बाद आपकी प्लस होगी।
तो यहाँ पे देखिए अगर दो ऑपरेशन हैं सेम प्रेसिडेंस है, यहाँ पे माइनस माइनस है, तो पहले यहाँ पे आपका लेफ्ट पे क्या है 5 - 3 हमें करना पड़ेगा। तो 5 - 3 आपका हो गया 2 और 2 - 1 इज़ 1, ना कि ऐसे हुआ कि 3 - 1 that is 2 और 5 - 2 इज़ 3, तो 3 रिजल्ट नहीं आएगा आपका, हमेशा आपका रिजल्ट यहाँ पे 1 ही आएगा। सो नीचे देखिए यहाँ पे लिखा है when in doubt always put parenthesis in your expression. तो जब भी आपको डाउट लगे तो आप हमेशा ब्रैकेट्स का यूज़ करें, पैरेंथेसिस का यूज़ करें, और उससे आपकी रीडेबिलिटी भी बढ़ेगी और आपकी बेसिकली प्रोग्राम जैसे आप चाहते हैं बिल्कुल वैसे ही वर्क करेगा, अदरवाइज़ आपको बहुत डिफ़िकल्टी हो जाएगी। Then यहाँ पर है modulus operator. तो modulus operator को भी समझ लेते हैं एक बार। तो मैंने बताया था कि परसेंटेज जो होता है आपका modulus operator होता है, तो वो क्या करता है आपका रिमाइंडर आपको रिटर्न करता है। तो हमने देखा यहाँ पे 7 मोड 3, तो 3 जब डिवाइड करेगा 7 को तो मेरा रिमाइंडर बचेगा 1। ओके, तो इसको एक बार समझ लेते हैं रिमाइंडर modulus operator को डिटेल में थोड़ा सा। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये सब चीज़ें कर रखी हैं, ये सब expression के एग्जाम्पल हैं आपके, ये आपका ऑर्डर ऑफ ऑपरेशंस के एग्जाम्पल हैं, सब रन कर रखा है मैंने। तो यहाँ पे रिमाइंडर का ऑपरेशन है। तो बेसिकली हम लोग क्या देखेंगे यहाँ पे देखते हैं, जैसे मेरा एक x की वैल्यू है 1 2 3 4 5। अब मैं इसमें मोड 10 करता हूँ, मोड 100 करता हूँ या मोड 1000 करता हूँ। तो मोड 10 क्या करता है, ये हमारे को लास्ट एक डिजिट दे देगा। जैसे ही जैसे मैं यहाँ पे वैल्यू बढ़ाता रहूँगा 10 से 100 या 1000 करूँगा तो वो मेरे को क्या करेगा कि लेफ्ट मोस्ट डिजिट दे देगा हमेशा। तो मेरे को अगर लास्ट दो लेफ्ट मोस्ट डिजिट चाहिए तो मैं क्या करूँगा, मोड 100 कर दूंगा। लास्ट 3 चाहिए तो मैं मोड 1000 कर दूंगा, उससे ज़्यादा चाहिए तो मैं उसको और मोड 10,000 कर दूंगा। तो सिमिलरली इस ऑपरेशन मोड का मेरा ये बेनिफिट है कि एक तो लास्ट की डिजिट दे देता है मेरे को, राइट मोस्ट डिजिट दे देगा आपको। इसके अलावा आप यहाँ से हमेशा रिमाइंडर निकाल सकते हैं। ओके, तो इसकी एप्लीकेशन क्या होगी, जब भी आपको ये चेक करना है कि कोई भी नंबर आपका ओड है या इवन है। जैसे कि मैं यहाँ पर अगर एक यहाँ पे लिख के देखते हैं, अगर x मेरा कोई नंबर है सपोज 45 है और मैं बोलूँ कि x mode 2 करना है, तो x mode 2 अगर मेरा इक्वल्स टू इक्वल्स टू अगर वो मेरा 0 आ जाता है तो इसका मतलब क्या होगा कि वो मेरा इवन नंबर होगा, अदरवाइज ये मेरा क्या होगा, ऑड नंबर होगा। तो मैं यहाँ पे इसको प्रिंट ही करके देख लेता हूँ। प्रिंट कर दें अगर हम x mode 2 और इसको रन करें तो देखिए यहाँ पे फॉल्स आ गया। लेकिन अगर मैं जैसे ही इसको 44 कर देता हूँ और फिर रन करता हूँ तो यहाँ पे देखिए आंसर ट्रू आ गया। तो इसका मतलब क्या है कि modulus operator हम इस तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे स्ट्रिंग ऑपरेशन।